हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी egg curry masala की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त बनकर ये तैयार होता है। जो बिगनर्स है वो भी इसे बहुत आराम से बना सकते हैं और ये इतना ज़बरदस्त बनता है कि घर में खाकर सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। बहुत ही रिच gravy के साथ बनकर तैयार होता है, बहुत ही स्मूथ इसकी gravy बनकर तैयार होती है। आप सब मेरी टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करना तो आपकी जो egg curry है बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होगी। हम इसमें अंडों को अलग से नहीं बॉईल करेंगे। चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फोर मीडियम साइज़ की अनियन। इसे हमने रफली कट कर लिया है। अगर आपको gravy थोड़ी ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी ज़्यादा भी प्याज ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं थ्री मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड कर रही हूँ, इसे भी रफली चॉप कर लिया है। आठ से दस यहाँ पर मैंने काजू ऐड किए हैं और वन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने मेलन सीड्स डाले हैं। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप मेलन सीड्स से भी बना सकते हैं gravy को। और यहाँ पर मैं हाफ कप पानी ऐड कर दूंगी और इसके ऊपर अब मैं एक प्लेट रखूँगी। यहाँ पर मैंने अपने अंडों को अच्छे से वॉश कर लिया था। यहाँ पर मैंने आठ अंडे डाले हैं। इसे हम स्टीम में ही कुक कर लेंगे और बहुत ही अच्छे हमारे स्टीम होंगे एग। और इसे ढक कर हम पंद्रह मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक कर लेंगे। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद हमारे जो अंडे हैं वो अच्छे से स्टीम हो गए हैं और जो इसमें प्लेट में एक्स्ट्रा पानी है इसे हमें बहुत केयरफुली निकालना है ताकि ये हमारी प्याज में नहीं गिरे। अब हमने इसे एक साइड रख दिया है और ये जो प्याज टमाटर है इसको हम मिक्सी के जार में डालकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए मैं आपको अंडों को छील कर दिखा रही हूँ कितने बढ़िया हमारे अंडे स्टीम हुए हैं। बॉईल करने की इन्हें अलग से ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितने अच्छे से छिलका अलग हो जा रहा है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से हमारे अंडे स्टीम हुए हैं। और अब हम अपने अंडों पर फोक की हेल्प से कट लगा लेंगे ताकि जब हम इन्हें फ्राई करें तो ये तेल में चटके नहीं। ऐसा करना बहुत ज़रूरी है। और चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मैं एक कढ़ाई ले रही हूँ, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ three to four table spoon के करीब ऑयल। यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। आप अपनी पसंद का कोई भी कुकिंग ऑयल यहाँ पर ले सकते हैं। हमारा ऑयल गर्म हो गया है तो अब मैं अपने अंडों को एक एक करके ऑयल में ऐड कर दूंगी और इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक अलट पलट करके फ्राई कर लूँगी। बहुत ध्यान से आप इसे फ्राई करें।
और ये देखिए हमारे अंडे फ्राई हो गए हैं। अब मैंने इन्हें एक प्लेट में निकाल लिया है। यहाँ पर इसी ऑयल में मैं कुछ spices ऐड कर रही हूँ। एक बेलीफ ली है, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची, थोड़ी सी लौंग और एक टीस्पून मैंने ज़ीरा लिया था। वो क्रैकल हो गया है तो अब हम ऐड कर देंगे जो हमने प्याज और टमाटर की प्यूरी बनाकर रखी थी, वो यहाँ पर ऐड कर दी है। और अब हम इसके बाद इसमें कुछ spices ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को लो पर ही रखेंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड किया है। थ्री फोर टी स्पून यहाँ पर मैंने लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है और वन एंड हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है और वन टीस्पून यहाँ पर मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड करूँगी और वन टीस्पून यहाँ पर मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर हम कुक करेंगे तब तक जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है और ध्यान रहे जब भी आप मसाले को भूनें तो आप मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूनें ताकि हमारा जो मसाला है वो अच्छे से कुक हो जाए और इसका टेस्ट भी बढ़ जाए। यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है एक कप गर्म पानी। ध्यान रहे जब भी आप gravy में पानी ऐड करें तो गर्म ही ऐड करें, इससे आपकी gravy का जो टेस्ट है वो चेंज नहीं होता है। और हमारी gravy में बॉयल आ गया था तो यहाँ पर मैंने अपने अंडे भी ट्रांसफ़र कर दिए हैं इसमें और वन टीस्पून क्रश करके यहाँ पर कसूरी मेथी डाली है। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी egg curry में और इसे डालकर मैं दो से तीन मिनट तक कुक कर लूँगी। और ये देखिए हमारी egg curry masala बनकर रेडी हो गई है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी, आप अपने स्वाद अनुसार डालें और बहुत ही ज़बरदस्त egg curry बनकर तैयार हुई है। आप इसे रोटी के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं, खाकर सबको बहुत मज़ा आ जाएगा। आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में फ़ीडबैक ज़रूर देना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.